नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मेरा नाम है Prashant Mawani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय पर बात करने वाले हैं। It's associated with global defence. Indo Pacific के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप इस टॉपिक को देखेंगे then as well this topic is important, right. और इंडो पैसिफिक की जब बात आती है तो यहां पर इंडो का मतलब ही इंडियन ओशन है, और इंडियन ओशन की जब भी बात आती है तो हमारे देश भारत को हम कैसे नजरअंदाज कर सकते हैं। तो इंडिया के डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आज की हमारी डिस्कशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने सिलेबस के ऊपर नजर डालेंगे then as well you will find कि दुनिया के जो बड़े-बड़े देश हैं या फिर ग्रुप्स के द्वारा जो डिसीजंस लिए जाते हैं तो इसकी इंपैक्ट हमारे देश भारत पर किस प्रकार की होगी। This are some of the things that you find in your syllabus and इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डियर फ्रेंड्स, AUKUS नाम का एक ग्रुप है। हो सकता है आप में से कुछ स्टूडेंट्स को इस AUKUS के बारे में पता ना हो। Let me tell you, AUKUS ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया है। अनाउंसमेंट यह है कि AUKUS में कुछ नए मेंबर्स को ऐड किया जाएगा। अब सबसे पहले AUKUS हम समझ लेते हैं। ये तीन देशों का एक ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप एग्रीमेंट है। ट्राइलेटरल यानी कि तीन देश। तो यहां पर clearly you can see Australia, UK and USA. ये रहा AUKUS का एक प्रकार का आप देख लीजिए लोगो है, right. You can see this is Australia, this one is Britain and this one is USA. सितंबर 2021 में AUKUS को अनाउंस किया गया था और जब AUKUS अनाउंस किया गया तो France was a country that was very very angry. France USA पर और Australia दोनों पर काफी ज्यादा गुस्सा हो गया था। उसके पीछे कुछ रीजंस है, we are going to talk about that as well. दूसरी एक चीज यहां पर ऑब्जर्व करेंगे then you will find Australia, UK, USA, France, ये सारे जो देश है ना, ये पश्चिमी विचारधारा वाले देश है, जिसको हम जनरली वेस्टर्न वर्ल्ड कहते हैं। वेस्टर्न वर्ल्ड का मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ पश्चिम गोलार्ध में जो देश है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर में जो देश है उनको हम पश्चिमी देश कहते हैं। यहां पर हम कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो Australia, UK, यूएसए, फ्रांस जो हैं ये पश्चिमी सभ्यता को फॉलो करने वाले या फिर पश्चिमी सभ्यता वाले देश हैं। अब ये जो AUKUS ग्रुप है इसका मेन फोकस क्या, क्यों AUKUS को पैदा किया गया, what is the main purpose of AUKUS? तो एक पॉइंट तो मैंने आपको बता ही दिया, इंडो पैसिफिक, ताकि इंडो पैसिफिक क्षेत्र जो है ये फ्री एंड ओपन रहे। दूसरा जो है that is the dragon, that is China. China का थ्रेट यहां पर काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा है when it comes to Indo Pacific region. कुछ बड़े बड़े पॉइंट्स अगर मैं बताऊं तो जापान जो है that is worried about China, India of course is worried about China. कुछ बड़े बड़े points Sri Lanka, Maldives, right, Bangladesh, Myanmar, Pakistan, फिर जिबूटी है। तो ये सारे अलग अलग जो देश हैं जो इंडिया के आसपास हैं, मैंने से जिबूटी तो इंडियन ओशन के पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर अरेबियन सी के पॉइंट ऑफ व्यू से Djibouti is a country that is near to us.
तो ऐसे देशों में जब चाइना का प्रेजेंस बढ़ता जा रहा है तो भारत के लिए चिंता का विषय है। जापान और चाइना पड़ोसी देश हैं और चाइना की एक्टिविटीज की वजह से जापान काफी परेशान है। Australia के साथ भी चाइना ने एक पंगा ले लिया, खास करके कोविड के दौरान। मैं अगेन उसकी डिटेल्स में नहीं जा रहा हूं, I hope कि ये बड़ी बड़ी चीजें आपको पता होगी। अगर नहीं पता है तो let me give you brief about it कि बिजनेस को लेकर Australia ने कहा कि भाई कोविड की जांच होनी चाहिए, कहां से पैदा हुआ, तो फिर Australia मीन्स चाइना जो है वो Australia को धमकी देने लगा और इस हिसाब से दोनों के रिलेशंस जो है वो काफी ज्यादा खराब हो गए। वैसे Australia और यूएसए के क्लोज रिलेशंस चाइना काफी ज्यादा नाराज हुआ करता था। Then we have other areas, जैसे कि आसियान के कुछ देश हैं, ये चाइना को लेकर चिंतित हैं। तो चाइना जो है इसकी असर्टिवनेस या फिर इंडो पैसिफिक रीजन में चाइना जो है एक बहुत बड़ी ताकत, एक बहुत बड़े थ्रेट के तौर पर ये सारे देशों के द्वारा देखा जाता है। चाइना ने AUKUS के बारे में यह कहा है कि देखिए AUKUS पैक्ट जो है it is very very dangerous. China ने कहा कि देखिए अगर आप इस प्रकार की चीजें स्टार्ट करेंगे, इस प्रकार के ग्रुप्स स्टार्ट करेंगे, तो फिर ये जो क्षेत्र है ना इसमें आर्म्स रेस स्टार्ट हो जाएगी, फिर हम भी पीछे नहीं बैठेंगे, हम भी ताकत वाले आर्म्स और ये सारी चीजें बनाएंगे और फिर एक आर्म्स रेस एक बार स्टार्ट हो जाएगी तो उसको रोकना नियरली इम्पॉसिबल सा हो जाएगा, या फिर आने वाले 30 40 50 सालों तक ये आर्म्स रेस जो है वो चलती रहेगी, राइट। Now ये जो AUKUS है इसका सबसे बड़ा जो इनिशिएटिव था, सबसे पहला मेजर इनिशिएटिव जो AUKUS ने लिया, that was to provide support to Australia, ताकि Australia को एसएसएन्स यानी कि कन्वेंशनली आर्म्ड, याद रखिए यहां पर this is conventionally armed submarine, एक न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन। जनरली जो सबमरीन्स होती हैं वो डीजल इंजन पर चलती है, लेकिन यहां पर ये जो AUKUS है इसका मेन प्लान ये था, या फिर ये प्लान है, और पहला इनिशिएटिव जो लिया वो ये है कि Australia को एक ऐसी टेक्नोलॉजी शेयर की जाए जिससे न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन जो है ये Australia यूज कर सके, और इसमें जो आर्म्स रहेंगे, वेपन्स रहेंगे, वो न्यूक्लियर नहीं होंगे, वेपन्स जो है वो कन्वेंशनल होंगे, सिर्फ इंजन जो है ये न्यूक्लियर पावर्ड होगा। तो this was a very big step by AUKUS. और AUKUS के तहत एक ENNPIA है, that is exchange of naval nuclear propulsion information agreement, जिसके तहत जो न्यूक्लियर प्रोपल्जन की जो इंफॉर्मेशन है ये ट्राइलेटरली शेयर की जाती है। तो ये टेक्नोलॉजी यूएसए की है, राइट, और यूएसए UK के साथ मिलकर ये टेक्नोलॉजी जो है वो किसको दे रहा है, Australia को दे रहा है, राइट। तो ऐसे AUKUS का जन्म हुआ। अब AUKUS जो है इसके दो बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं, दो पिलर्स आप समझ लीजिए। एक जो है ये सबमरीन वाला पिलर है जो अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया। दूसरा जो है it is about advanced capabilities. ये क्या है इसको भी हम देखने वाले हैं। Now dear friends, AUKUS जो है इसने इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के साथ भी डिस्कशंस की हैं, एंगेजमेंट्स किए हैं, ताकि ये जो न्यूक्लियर वेपन्स है इनका मींस प्लोरिफरेशन ना हो। प्लोरिफरेशन का मतलब होता है किसी भी चीज का धड़ाधड़ क्वांटिटी बढ़ा देना। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास पाँच चॉकलेट्स है तो आपने अचानक से सौ चॉकलेट्स खरीदी तो that is we can say कि भाई आपने चॉकलेट को प्रोलिफरेट किया। यो तो न्यूक्लियर वेपन्स जो है इनका प्रोलिफरेशन ना हो इस चीज को लेकर AUKUS international atomic energy agency के साथ भी मिलकर काम कर रहा है, right. Now dear friends, most important चीज जो लेटेस्ट अपडेट आ रही है that is coming from AUKUS group. Defence ministers जो है तीनों देश के वो अभी मिलने वाले हैं और तीनों देशों के ये जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ये पिलर टू पर एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करने वाले हैं। स्टार्टिंग में जैसे मैंने आपको बताया ना कि नए मेंबर्स को ऐड किया जाएगा, तो कौन से है ये मेंबर, क्या भारत को इसमें ऐड किया जा रहा है? Will talk about it in a bit. तो दो पिलर्स जो हमने देखे, एक सबमरीन और दूसरा जो एस्पेक्ट है पिलर टू, ये इस बात को लेकर है कि तीनों मेंबर्स जो हैं ये ज्वाइंटली मिलकर कुछ चीजों को डेवलप करें। क्या है ये चीजें? तो एक है क्वांटम कंप्यूटिंग, राइट, तो मिलकर तीनों देश इस पर काम करेंगे। Second thing is under sea capabilities, तो इसमें इंटरनेट के केबल्स, राइट, गैस और ऑयल के cables and things like pipelines, तो ये सारी चीजें under sea activities. Number three is hypersonic technologies पर तीनों देश मिलकर काम करेंगे। Fourth is artificial intelligence of course, and जो फिफ्थ है that is cyber technologies. तो ये पाँच ऐसे पिलर्स हैं जो पिलर टू पर टू का पार्ट बनते हैं। AUKUS में दो पिलर जो है ना, तो इसमें पिलर टू में ये पाँच चीजें अभी जो हमने देखी वो कवर की जाती है। पिलर वन जो है it is design to deliver nuclear powered attack submarines to Australia. देखिए पिलर वन जो है इसमें कोई एक्सपांशन नहीं होगा, ये टेक्नोलॉजी दूसरे देशों के साथ शेयर नहीं की जाएगी, ये सिर्फ और सिर्फ Australia के साथ ही शेयर की जाएगी। लेकिन पिलर टू जो है तो उसमें नए देशों को ऐड किया जा सकता है, राइट। तो अभी यूएसए जो है ये पूरी कोशिश कर रहा है और यूएसए जो है इसने ये भी कहा है कि अब ये जो AUKUS है उसमें कुछ एशियन मित्र देश जैसे कि जापान, फिलीपाइंस को ऐड किया जा सकता है। अभी जो लेटेस्ट अपडेट आई है that is कि जापान को इसमें ऐड किया जाएगा और इसके पीछे जैसे हमने देखा main reason is China. China territorially काफी ज्यादा असर्टिव होता जा रहा है और इस चीज को लेकर बहुत सारे देश जो है वो चिंतित भी हैं। यूएसए के ambassador to Japan Rahm Emanuel जो हैं उन्होंने अभी एक वॉल स्ट्रीट जर्नल न्यूज़पेपर में एक ओपिनियन लिखा, एक आर्टिकल लिखा और इस आर्टिकल में उन्होंने ये कहा है कि जापान जो है इसको AUKUS में ऐड किया जाएगा। उन्होंने ये कहा है कि Japan was about to become the first additional pillar two partner. Specifically यहां पर लिखा है pillar two partner. So this is the latest update कि जापान को अब AUKUS का पार्ट बनाया जाएगा। Now dear friends, starting में मैंने आपको बताया ना कि France was not happy with it, तो let's quickly go through it कि क्या हुआ था। जब यूएसए ने Australia को यह सबमरीन देने की बात बताई तो उस समय पर Australia और फ्रांस के बीच में इस प्रकार की सबमरीन को लेकर एक डील चल रही थी। तो यूएसए और UK ने यहां पर एंट्री ली तो Australia ने ये जो डील थी फ्रांस के साथ इसको कैंसिल कर दिया। इस चीज को लेकर इमैनुअल मैक्रोन काफी ज्यादा गुस्से हुए थे और इनफैक्ट उन्होंने एक बड़े से प्लेटफॉर्म पर इस चीज को लेकर एक स्पीच भी दी थी अगेंस्ट यूएसए एंड Australia. उनका बेसिकली यही मानना था कि भाई हमें बैक स्टेबिंग किया गया है, हमारे पीठ के पीछे खंजर घुसेड़ा गया है कि हमें, हमारे साथ चीटिंग हुई है Australia ने UK और यूएसए के साथ मिलकर ये डील कर ली और यूएसए को भी इसके बारे में सोचना चाहिए था एंड थिंग्स लाइक that. लेकिन फिर चीजें बैक टू नॉर्मल हो गई क्योंकि when it comes to security, trans Atlantic partnership की बात करें तो फ्रांस के लिए यूएसए इंपॉर्टेंट है और यूएसए के लिए फ्रांस काफी इंपॉर्टेंट है। दूसरी एक चीज, आसियान के जो देश हैं, ASEAN you know the full form right, association of South East Asian nation, ये आसियान का लोगो है। तो Australia ने अभी ये एश्योरिटी दी है कि आसियान को सेंटर में रखकर Australia काम करेगा। इसी के साथ एक South Pacific nuclear free zone treaty है तो इसको भी रिस्पेक्ट करेगा और इसके साथ treaty of South East Asia nuclear weapon free zone, इसको भी Australia जो है वो रिस्पेक्ट करेगा। Australia इस चीज को लेकर काफी फोकस्ड है, राइट। Australia के दिमाग में ये सारी चीजें हैं। It's not like Australia यहां पर न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज बढ़ा रहा है। Australia जो है उसके पास तो सिर्फ एक न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन आएगी। अब आसियान के मैप को क्विकली देख लेते हैं, राइट। डियर फ्रेंड्स, यहां पर 10 ऐसे देश हैं जो आसियान के मेंबर्स हैं, तो इसमें म्यांमार आ जाता है, Thailand, then you have Laos, Vietnam, Malaysia, Singapore, Indonesia, then you have this Brunei, Philippines, right. तो ये सारे देश जो हैं, कैम्बोडिया है of course, I think I have covered all 10। तो ये 10 देश जो हैं ये आसियान के मेंबर्स हैं। चाइना ने AUKUS को कोल्ड वॉर मेंटालिटी वाला ग्रुप बताया है। China is not at all happy with this particular group. और रही बात अटलांटिक ओशियन की, इसके इतिहास को अगर हम देखें तो देखिए यूएसए और UK एक दूसरे को क्या कहते हैं पता है? ब्रदर्स अक्रॉस अटलांटिक, कि अटलांटिक के उस पार अगर हमारा कोई भाई है तो that is UK, और UK कहता है कि हमारा अटलांटिक के उस पार अगर कोई भाई है तो that is USA. तो दोनों यूएसए और UK ने मिलकर वर्ल्ड वॉर टू लड़ा है, सेकंड वर्ल्ड वॉर, और इसमें Australia भी इन दोनों देशों के साथ था। तो इन दोनों देशों, तीनों देशों के बीच में अगर ऐसा कोई ट्राइलेटरल एग्रीमेंट होता है तो it's not that surprising, isn't it. दूसरी एक चीज, यूएसए ने UK की काफी मदद की है। अमेरिकन मैनहट्टन प्रोजेक्ट 1943 का जो था, तो न्यूक्लियर वेपन्स का प्रोग्राम जो है ये यूएसए की मदद से ही स्टार्ट हुआ, और फिर धीरे धीरे करके UK ने 1952 में एक पहला अपना टेस्ट किया, न्यूक्लियर टेस्ट किया, and that was in Western Australia, Montebello Islands में 1952 में UK ने अपना पहला टेस्ट किया, and after that UK became third country to have nuclear powers, right. पहले यूएसए बना, फिर यूएसएसआर और उसके बाद UK। तो इस प्रकार की चीजें हिस्टोरिकली इन देशों के बीच में चलती आई हैं। और UK और Australia, as you can see right, ये जो यूनियन जैक है, you find it in the flag of Australia. तो क्वीन जो है वो आज भी सेरिमोनियल हेड है, और गवर्नर जनरल ऑफ Australia जो है उनके पास भी कुछ ऐसे पावर्स रहते हैं। So this is how they are historically attached to each other.
So dear friends, that's basically everything in today's discussion. I hope आज की डिस्कशन से AUKUS को लेकर इंटरनेशनल ये जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं वो किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, इस चीज को लेकर आपको एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी क्रिएट होगी। डियर फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट है, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं इस वीडियो को देखते हैं लेकिन शेयर नहीं करते। ऐसा क्यों करते हैं? प्लीज इस वीडियो को शेयर किया कीजिए। अगर आप शेयर करेंगे तो इट विल मेक मीन्स ये वीडियोस जो हैं जो हम बनाते हैं it will become sustainable for us, और अगर ये वायबल फीजिबल होंगे तभी हम दूसरे वीडियोस बना पाएंगे। तो do share it and do subscribe Study Glows. मैंने कोर्स डिजाइन किया, इसका नाम है limitless leadership. It is available on Study Glows mobile app and check out motivational story on Curiously Education. जय हिंद डियर फ्रेंड्स, जय हिंद।